वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
Hello everyone, welcome to Ro Aro by study for civil services. Myself Alka Pandey. तो दोस्तों चलिए देखते हैं आज के अपने हंड्रेड एम सी क्यू जो आपके क्वेश्चन आंसर फॉर्म में होंगे, जो आपकी आने वाली स्टेट पीसीएस की परीक्षाएं हुई, आपका कोई वनडे एग्जाम हुआ, सीजीएल है, एसएससी है, लेखपाल है, या फिर आपका यूपी वीडीओ का भी जो एग्जाम आने वाला है जिसमें भी वन लाइनर करंट अफेयर पूछे जाते हैं, सबके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं। हाल ही में जारी यूएन की एक रिपोर्ट के अनुसार दुनिया की कितनी प्रतिशत आबादी के पास सुरक्षित पेयजल नहीं है? ठीक है, तो दुनिया की टोटल 26% आबादी है जिसके पास सुरक्षित पेयजल नहीं है। फिर है 22 मार्च 2023 को उगादी महोत्सव निम्नलिखित में से किस राज्य में मनाया गया? उगादी महोत्सव की बात की जा रही है तो ये फेस्टिवल है कर्नाटक राज्य का। ठीक है, उगादी महोत्सव, उगादी फेस्टिवल कर्नाटक राज्य। किस देश ने 2020-22 currency reports on human rights practice report जारी की है? ठीक है, ये रिपोर्ट जारी की गई है अमेरिका के द्वारा, 2022 country reports on human right practices. 25 मार्च 2023 को कर्नाटक के चिक्काबल्लापुर में श्री मधुसूदन साई आयुर्विज्ञान और अनुसंधान संस्थान का लोकार्पण किसने किया? तो इसका लोकार्पण किया है नरेंद्र मोदी ने। याद कीजिए, याद रखिएगा, श्री मधुसूदन साई आयुर्विज्ञान और अनुसंधान संस्थान ये है कर्नाटक में। हाल ही में केंद्रीय बंदरगाह, नौवहन और जलमार्ग और आयुष मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने ग्रीन और ग्रीन पोर्ट और शिपिंग में भारत के पहले राष्ट्रीय उत्कृष्टता केंद्र का उद्घाटन किस शहर में किया? तो इसका उद्घाटन किया गया है गुड़गांव में। ठीक है, अगला सवाल है, भारत का लक्ष्य कब तक ग्रीन शिप के लिए ग्लोबल हब बनाना है? तो ये लक्ष्य है 2023 तक, global hub for green ship. फिर है देश का पहला PM mega integrated textile regional region and apparel यानी पीएम मित्रा पार्क किस राज्य के विरुधुनगर जिले में स्थापित किया जाएगा? तो पहला तमिलनाडु में। याद रखिएगा टोटल 7 पीएम पार्क बनने हैं, जिसमें पहला जो है वो विरुधुनगर तमिलनाडु में स्थापित किया जाएगा। फिर है मार्च 2023 को कुर्ता कुलतार सिंह संधवा किस राज्य के विधानसभा के लिए नए स्पीकर बने हैं? तो पंजाब। पंजाब की विधानसभा के नए स्पीकर बने हैं कुलतार सिंह संधवा। भारतीय प्राणी सर्वेक्षण के वैज्ञानिकों को किस राज्य में कैट फिश की एक नई प्रजाति एक एक्सोस्टोमा धृतिया की खोज की है? तो ये अरुणाचल प्रदेश में कैटफिश की नई प्रजाति मिली है।
हाल ही में किस देश के प्रसिद्ध फुटबॉलर मेसुत ओजिल ने संन्यास लेने की घोषणा की है? तो मेसुत ओजिल जो हैं वो जर्मनी के फुटबॉलर हैं, इन्होंने संन्यास लेने की घोषणा की है। हाल ही में प्रसिद्ध पत्रकार अभय छज छजलानी का निधन हो गया। इनको कब भारत सरकार के द्वारा पद्मश्री से सम्मानित किया गया था? तो इनको मिला था 2009 में पद्मश्री। और याद रखिएगा पर्सनैलिटी नेम अभय छजला छजलानी जो हैं वो एक प्रसिद्ध पत्रकार हैं। एग्जाम में आपको या तो डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है या फिर मिलान करने को दे देगा। कभी किसी पत्रकार का नाम, किसी खिलाड़ी, किसी अभिनेता का नाम आपको मिलान करना होगा। फिर आगे बढ़ते हैं। जनरेशन के साथ मौसम, जलवायु और जल का भविष्य थीम के साथ जल विश्व मौसम दिवस, विश्व मौसम विज्ञान दिवस 2023 किस दिन मनाया गया? तो ये मनाया गया 25 मार्च को, ठीक है, विश्व मौसम विज्ञान दिवस। और इस बार की थीम थी जनरेशन के साथ मौसम, जलवायु और जल का भविष्य, ठीक है, the future of weather, climate and water across generations. फिर है 21 मार्च 2023 किस मंत्रालय ने मानव और वन्य जीव के बीच सामंजस्यपूर्ण सह अस्तित्व को बढ़ावा देने के लिए मानव वन्य जीव संघर्ष में कमी लाने के लिए चौदह दिशा निर्देश जारी किए गए हैं, जारी किए हैं। तो ये जारी किया गया है पर्यावरण वन, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के द्वारा। 21 मार्च को विश्व कठपुतली दिवस मनाया गया। इसको पहली बार कब मनाया गया था? 2003 में, ठीक है, 2003 में पहली बार मनाया गया था। और 21 मार्च को होता है विश्व कठपुतली दिवस, वर्ल्ड पपेट्री डे। फिर है अंतर्राष्ट्रीय नवरोज दिवस, तो ये भी 21 मार्च को होता है, इंटरनेशनल नवरोज डे। दिल्ली के वित्त मंत्री कैलाश गहलोत ने वित्त वर्ष 2023-24 के लिए कुल कितने करोड़ रुपए का बजट पेश किया? तो यह है अठहत्तर हज़ार आठ सौ करोड़ रुपए का बजट, ठीक है, कैलाश गहलोत दिल्ली के वित्त मंत्री हैं। फिर है 20 मार्च 2023 को किस राज्य में पाखला दिवस मनाया गया? पाखला दिवस सेलिब्रेट किया गया है उड़ीसा में, ठीक है, पाखला दिवस उड़ीसा। हाल ही में प्रकाशित पुस्तक a matter of heart education in India ये किसने लिखी है? तो ये पुस्तक है अनुराग बहेर की। अनुराग बहेर की पुस्तक है a matter of heart education in India. अगला सवाल है, हाल ही में किस लेखक और इतिहासकार की अंग्रेजी में पहली पुस्तक छत्रपति शिवाजी महाराज का विमोचन किया गया? तो ये इंग्लिश में पहली पुस्तक है श्रीमंत कोकाटे की। Always a poet even in prose theme के साथ विश्व कविता दिवस 2023 किस दिन मनाया गया? ये मनाया गया है 21 मार्च को, ठीक है, 21 मार्च को विश्व कविता दिवस 2023। फिर है राकांपा प्रमुख शरद पवार के अध्यक्ष वाले प्रमुख नेताओं की ज्यूरी ने 2022 के लोकमत संसदीय पुरस्कारों के लिए सर्वश्रेष्ठ सांसद के रूप में किसको चुना है? तो ये दोनों चुने गए हैं, ओब्रायन और असदुद्दीन ओवैसी।
हाल ही में असम राइफल्स ने अपना एक सौ सत्ताईसवां स्थापना दिवस मनाया 24 मार्च को, ठीक है। असम राइफल्स का स्थापना दिवस होता है 24 मार्च को और इस बार इन लोगों ने एक सौ सत्ताईसवां स्थापना दिवस मनाया था। फिर है भारत के पहले और दुनिया के दूसरे इन्फेंट्री संग्रहालय किस राज्य में स्थापित किया गया है? दूसरा, दुनिया का दूसरा इन्फेंट्री संग्रहालय स्थापित किया गया है मध्य प्रदेश में। ये भारत का पहला है और दुनिया का दूसरा ऐसा संग्रहालय है। फिर हाल ही में किस देश का पहला green steel bond Kalyani Ferresta ये लॉन्च किया गया? तो ये भार-, भारत में, ठीक है। कल्याणी फेरेस्टा ये आपको एग्जाम में पूछ सकता है कि किससे रिलेटेड है, कल्याणी फेरेस्टा कोई कंपनी है या क्या है, आप याद रखिएगा एक पहला ग्रीन स्टील बॉन्ड है कल्याणी फेरेस्टा। फिर है भारतीय मूल के कृष्णा वविलाल को किस देश का प्रेसिडेंशियल लाइफ टाइम अवार्ड मिला है? तो ये मिला है यूएसए, यूएसए का है ये अवार्ड प्रेसिडेंशियल लाइफ टाइम। फिर है किस राज्य में भारत का पहला कृषि चैट बॉक्स अमा क्रूज एआई, ठीक है, अमा क्रूज एआई किस देश में लॉन्च किया, किस राज्य में लॉन्च किया गया है? तो उड़ीसा में, ठीक है। ये पहला कृषि चैट बॉक्स है भारत का जो कि उड़ीसा में लॉन्च किया गया है। फिर है किस राज्य की स्वीटी बूरा ने महिला वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2023 में गोल्ड मेडल जीता है? तो स्वीटी बूरा जो है हरियाणा की हैं और इनको महिला वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल मिला है। फिर है एबेल पुरस्कार 2023 का किसको मिला है? तो ये मिला है लुइस कैफरेली को। लुइस कैफरेली को मिला है 2023 का एबेल पुरस्कार। ये किस क्षेत्र में दिया जाता है इसको कमेंट बॉक्स में बताइए। ये किसी क्षेत्र के नोबेल प्राइज़ के बराबर होता है एबेल पुरस्कार, जो कि इस बार मिला है लुइस कैफरेली को। कमेंट बॉक्स में बताइए। अगला सवाल है एशियन हॉकी फेडरेशन ने किस महिला खिलाड़ी को अगले दो वर्ष के लिए एथलेटिक एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो ये हैं सलीमा टेटे। 24 मार्च 2023 को पहला शहरी जलवायु फिल्मोत्सव का आयोजन आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय, फ्रेंच डेवलपमेंट एजेंसी और यूरोपियन संघ के सहयोग से कहाँ किया गया? तो ये किया गया है नई दिल्ली में, पहला शहरी जलवायु फिल्मोत्सव। फिर आगे बढ़ते हैं, भारत सरकार ने साल 2023-24 सीजन के लिए कच्चे जूट के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य में तीन सौ रुपये प्रति किलो की वृद्धि की है। इसके साथ ही अब जूट का न्यूनतम समर्थन मूल्य प्रति क्विंटल कितने रुपए हो गया है ये बताना है। तो ये हो गया है पाँच हज़ार पचास रुपये, ठीक है, कच्चे जूट के लिए। फिर प्रतिवर्ष गुलामी और ट्रांस अटलांटिक स्लेव ट्रेड के पीड़ितों पीड़ितों की याद का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 25 मार्च को, International Day of Remembrance of Victims of Slavery and the Trans Atlantic Slave Trade, ठीक है, इसकी याद में।
फिर है मार्च 2023 को इकहत्तरवां India police athletics championship Uttar Pradesh के किस शहर में आयोजित किया गया? तो लखनऊ में, ठीक है, all India police athletics championship Lucknow में। फिर है हाल ही में किस संस्थान के पीएचडी स्टूडेंट डॉक्टर हिलोल चक्रवर्ती द्वारा बनाई गई सिमुलेटर मशीन को पेटेंट मिला है? तो ये है आईआईटी पटना के पीएचडी स्टूडेंट हैं डॉक्टर हिलोल चक्रवर्ती, इनके द्वारा बनाया गया एक सिमुलेटर मशीन है, इसको पेटेंट मिला है। फिर है यूएन का फ्रेंच भाषा दिवस 2023 किस दिन मनाया जाता है? ये मनाया गया 20 मार्च को। फिर है हाल ही में उत्तराखंड सरकार ने किस शहर में खेल विश्वविद्यालय स्थापित करने की घोषणा की है? तो यह स्थापित किया जाएगा हल्द्वानी में। फिर आगे बढ़ते हैं, हाल ही में पुरातत्वविदों की एक टीम ने सिनियाह द्वीप पर मोती के शहर की खोज की है। तो सिनियाह द्वीप कहाँ है? तो ये है फारस की खाड़ी में, पर्सियन गल्फ में। यहाँ पे एक मोती के शहर की खोज की गई है। फिर है हाल ही में संचार मंत्रालय के दूरसंचार विभाग की एक पहल कॉल बिफोर यू डिग, ठीक है, यानी सी बी यू डी ऐप किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो ये नरेंद्र मोदी के द्वारा लॉन्च किया गया है। कॉल बिफोर यू डिग ये जो एक पहल है ये संचार मंत्रालय के दूरसंचार विभाग की है। फिर है 31 मार्च से लेकर के 2 अप्रैल 2023 तक संस्कृति मंत्रालय के द्वारा किस शहर में Vitasta the festival of Kashmir के दूसरे संस्करण का आयोजन किया जाएगा? वितस्ता ये आयोजन किया जाएगा पुणे में और संस्कृति मंत्रालय के द्वारा इसका आयोजन किया जा रहा है। फिर है अंतर्राष्ट्रीय नस्लीय भेदभाव उन्मूलन दिवस 2023 किस दिन मनाया गया? ये मनाया गया है 21 मार्च को। <clears throat> फिर आगे बढ़ते हैं, मार्च 2023 को आरबीआई ने नियमों का उल्लंघन करने के चलते करूर वैश्य बैंक पर कितने करोड़ कितना जुर्माना लगाया है? तो इसमें लगा है 30 लाख का जुर्माना, ठीक है, करूर वैश्य बैंक। प्रदीप सरकार का निधन हो गया, ये एक प्रसिद्ध फिल्म निर्देशक थे प्रदीप सरकार। फिर है हाल ही में किस राज्य के सर, किस राज्य सरकार ने एरोड जिले के तंथै पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य को राज्य का अट्ठारहवां वन्यजीव अभ्यारण्य घोषित करने का फैसला किया है? तो तंथै पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य है तमिलनाडु राज्य में, और ये जो है अब हो जाएगा अट्ठारहवां वन्यजीव अभ्यारण्य तमिलनाडु का, ठीक है। फिर आगे बढ़ते हैं, हाल ही में किस इंश्योरेंस कंपनी ने अपने हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी धारकों के लिए अपने latest feature anywhere cashless anywhere cashless पेशकश की पेश किया है? तो ये है आई सी आई सी आई सी आई लैम्बर्ट का एनीवेयर कैशलेस। फिर है तेईस मार्च 2023 को असम वैभव पुरस्कार से किसको सम्मानित किया गया? असम वैभव पुरस्कार दिया गया है 2023 का तपन सैकिया को।
फिर आगे बढ़ते हैं। आईसीएआर की एक वैज्ञानिक टीम ने किस राज्य में स्थित कुद्दालोर तट से एक नई प्रजाति की मौरे ईल मछली की खोज की है? ठीक है, तो ये जो है ये तमिलनाडु राज्य से इसकी खोज की गई है। <clears throat> फिर है 25 मार्च 2023 को किस केंद्रीय मंत्री ने पाँच राज्यों में अरावली पर्वत श्रृंखला के आसपास के पाँच किलोमीटर के बफर क्षेत्र को हरित बनाने की एक बड़ी पहल के रूप में अरावली ग्रीन वॉल परियोजना का शुभारंभ किया? ठीक है, तो ये योजना का शुभारंभ किया गया है भूपेंद्र यादव के द्वारा। ठीक है, जो अरावली पर्वत श्रृंखला है उसके दोनों साइड उसके आसपास के पाँच किलोमीटर के बफर क्षेत्र को हरित बनाने के लिए अरावली ग्रीन वॉल परियोजना। फिर है 25 मार्च 2023 को इंटरनेशनल साइंस सेंटर ने इनोवेशन फेस्टिवल का आयोजन कहाँ किया? तो ये आयोजन किया गया है नई दिल्ली में। फिर है विश्व रंगमंच दिवस 2023 किस दिन मनाया गया? 27 मार्च को। फिर है वरीद ठेक्के थाला का निधन हो गया, ये एक प्रसिद्ध अभिनेता थे वरीद। फिर है Asian snooker English and billiards championship 2023 का खिताब किसने जीता है? तो पंकज आडवाणी को ये खिताब दिया गया है। फिर आगे बढ़ते हैं, बांग्लादेश किस दिन अपना स्वतंत्रता दिवस मनाता है? बांग्लादेश तो ये 26 मार्च को। किस देश के प्लेयर टेलर मूर ने गोल्फ प्रतियोगिता वर्ल्ड चैंपियनशिप 2023 का खिताब जीता है? तो ये खिताब जीता गया है अमेरिका के द्वारा। फिर है हाल ही में किस राज्य में पंच पाँच दिवसीय याओसांग महोत्सव मनाया गया? याओसांग महोत्सव मनाया गया है मणिपुर में। ठीक है, अभी तक देखिए हम लोगों ने कई फेस्टिवल देखे हैं, इसका आप एक काम करिएगा कि आप लोग इसका नोट्स बना लीजिएगा। ठीक है, एग्जाम में ज़रूर पूछा जाएगा कोई ना कोई फेस्टिवल। फिर है चौहत्तरवें Strandja memorial international boxing tournament 2023 में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? तो इस टूर्नामेंट में भारत को मिले हैं टोटल आठ पदक। फिर है जूनियर, ईरान में आयोजित जूनियर कबड्डी विश्व चैंपियनशिप किसने जीती है? भारत ने। ठीक है, जूनियर कबड्डी विश्व चैंपियनशिप 2023 जो कि ईरान में आयोजित हुई थी, इसका विजेता है भारत। फिर है हाल ही में प्रकाशित पुस्तक India's vaccine growth story from cowpox to vaccine Maitri किसने लिखी है? ये पुस्तक है सज्जन सिंह यादव की। <clears throat> फिर गृह और सहकारिता मंत्री अमित शाह ने मार्च 2023 को किस शहर में सहकार समृद्धि सौध का शिलान्यास किया और 1400 करोड़ रुपए के विकास कार्यों का उद्घाटन किया? ठीक है, तो इसका उद्घाटन किया गया है बेंगलुरु में। फिर आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, हाल ही में हाल ही में खबरों में रही पुस्तक आज़ाद किसकी आत्मकथा है? ठीक है, पुस्तक आज़ाद किसकी आत्मकथा है? तो ये आत्मकथा है गुलाम नबी आज़ाद की। अगला सवाल है, मार्च 2023 को केरल के सर्वोच्च नागरिक सम्मान केरल ज्योति से किसको सम्मानित किया गया? तो ये एम टी वासुदेवन नायर को। एम टी वासुदेवन नायर को मिला है केरल ज्योति, जो कि केरल राज्य का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है।
जी ट्वेंटी के व्यापार और निवेश कार्य समूह टी I W G की पहली बैठक 28 मार्च से 30 मार्च तक कहाँ आयोजित की गई? मुंबई में। केंद्रीय वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री सुश्री अनुप्रिया पटेल ने 27 मार्च 2023 को किस शहर में आयोजित इंडिया सॉफ्ट के तेईसवें संस्करण का उद्घाटन किया? तो नई दिल्ली में इसका उद्घाटन किया गया है। आगे बढ़ते हैं, किस राज्य में स्थित कूनो राष्ट्रीय उद्यान में एक मादा चीता साशा की मौत हो गई है? तो कूनो राष्ट्रीय उद्यान है मध्य प्रदेश में, ठीक है, मध्य प्रदेश में है कूनो राष्ट्रीय उद्यान, यहाँ पे एक मादा चीता है साशा जिसकी मृत्यु हो गई है। फिर है मार्च 2023 को किस देश की पूर्व राष्ट्रपति डिल्मा रूसेफ को ब्रिक्स न्यू डेवलपमेंट बैंक का नया अध्यक्ष चुना गया है? तो डिल्मा जो है ये ब्राज़ील की पूर्व राष्ट्रपति थी, इनको जो ब्रिक्स न्यू डेवलपमेंट बैंक है एनडीबी, इसका अध्यक्ष नया अध्यक्ष चुना गया है। फिर आगे देखते हैं, हाल ही में चुनाव आयोग ने ट्रांसजेंडर लोक कलाकार मजम्मा जोगती को समुदाय के लिए चुनाव आइकन में के रूप में चुना है, ठीक है। मजम्मा जोगती किस वर्ष पद्मश्री से इनको सम्मानित किया गया था? तो 2021 में इनको पद्मश्री दिया गया था। फिर है मार्च 2023 को इसरो ने अपने सबसे भारी rocket M M L V M three द्वारा श्रीहरिकोटा से वेब वन वेब के कितने सैटेलाइट को लॉन्च किया गया, लॉन्च किया है? तो टोटल 36 सैटेलाइट L V M three, ठीक है, याद रखिएगा। फिर आगे बढ़ते हैं, <clears throat> I S S F विश्व कप 2023 भोपाल में भारत के ने कुल कितने पदक जीता है? सात पदक जीता है, जिसमें एक गोल्ड है, एक सिल्वर है और पांच ब्रॉन्ज हैं। I S S F विश्व कप 2023 जो कि भोपाल में आयोजित किया गया था। फिर समीर खाखर का निधन हो गया, ये एक प्रसिद्ध अभिनेता थे। हाल ही में आरबीआई ने कितने देशों को रुपए में व्यापार को रुपए में व्यापार करने को मंजूरी दी है? तो ऐसे अब टोटल 18 देश हो गए हैं जिसमें आरबीआई ने रुपए में व्यापार करने को मंजूरी प्रदान की है। टोटल 18 देश। ये करंट है आपका मार्च 2023 का, ठीक है, याद रखिएगा। फिर है हाल ही में किस देश ने औपचारिक रूप से मैकमोहन रेखा को भारत के अरुणाचल प्रदेश और चीन के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा के रूप में मान्यता दी है? तो अमेरिका। फिर बात करते हैं मार्च 2023 को हरियाणा के पंचकुला में आयोजित 26वीं अखिल भारतीय वन खेल कूद पर खेल कूद प्रतियोगिता में कौन सा राज्य ग्यारहवीं बार ओवरऑल चैंपियन बना है? तो यह है छत्तीसगढ़। अगला सवाल है, हाल ही में भारत सरकार ने किस वर्ष तक देश में कुत्तों से होने वाले रेबीज के उन्मूलन के लिए राष्ट्रीय कार्य योजना का शुरू कर दिया है? ठीक है, 2030 तक, याद रखिएगा। रेबीज का उन्मूलन 2030, टीबी का उन्मूलन 2025, ठीक है। उसी तरह सिकल सेल एनीमिया का उन्मूलन जो है दो ठीक है, ये सारी चीज़ें डेटा याद रखे रहिएगा। आगे बढ़ते हैं। The state of school feeding world wide 2022 नामक रिपोर्ट किस अंतर्राष्ट्रीय संस्था के द्वारा जारी की गई? वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के द्वारा। आगे बढ़ते हैं। भारत का पहला केबल स्टे रेलवे ब्रिज किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में बनाया जा रहा है, इसका निर्माण किया जा रहा है? तो जम्मू कश्मीर में। ठीक है, केबल स्टे रेलवे ब्रिज। फिर है हाल ही में किस देश के एरिजोना में स्थित पवित्र होपी साइट को ICOMOS water and heritage shield से सम्मानित किया गया? तो ये साइट है अमेरिका में। भारत की निखत जरीन ने विमेन वर्ल्ड्स बॉक्सिंग चैंपियनशिप में 50 किलो वर्ग में कौन सा पदक जीता है? तो निखत को मिला है इसमें गोल्ड। ठीक है, विमेन वर्ल्ड चैंपियनशिप 2023 में 50 किलो वर्ग में निखत को गोल्ड मिला है। फिर है I Q air की 2022 की वायु गुणवत्ता रिपोर्ट के अनुसार 2022 में पीएम 2.5 के स्तर के मामले में दुनिया के 50 सबसे प्रदूषित शहरों में दिल्ली किस स्थान पर है? दिल्ली है इसमें चौथे स्थान पर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 16 मार्च 2023 को कोच्चि केरल में किसे प्रेसिडेंट कलर प्रदान किया है? तो ये मिला है आईएनएस द्रोणाचार्य को प्रेसिडेंट कलर राष्ट्रपति के द्वारा। फिर है हाल ही में आयुध निर्माण दिवस 2023 किस दिन मनाया गया? आयुध निर्माण दिवस मनाया गया है 18 मार्च को। अगला सवाल है, हाल ही में स्टेशनरी बॉन्ड ब्रांड लग्जर ने किस खिलाड़ी को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो यह है विराट कोहली। विराट कोहली बने हैं स्टेशनरी ब्रांड लग्जर के ब्रांड एम्बेसडर। फिर है हाल ही में किस संस्थान के शोधकर्ताओं ने दूध में मिलावट का पता लगाने के लिए पोर्टेबल थ्री डी पेपर आधारित डिवाइस तैयार किया है? तो ये आईआईटी मद्रास के द्वारा तैयार किया गया है। फिर है 28 मार्च 2023 को केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने घोषणा किया कि भारत का कुल निर्यात कितना अरब डॉलर के अब से सबसे उच्च स्तर को पार कर गया है? तो ये है 750 अरब डॉलर के उच्च स्तर को प्राप्त कर, उसको पार कर लिया है। फिर है हाल ही में आलिया मीर किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश की पहली महिला बनी है जिनको वन्य जीव संरक्षण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये है जम्मू कश्मीर की आलिया मीर, ठीक है, जिनको पहल, को, पहली ऐसी कोई महिला है जिनको ये पुरस्कार मिला है। भारतीय हीरा उद्योग ने 28 मार्च 2023 को भारत डायमंड बोर्स में जी ट्वेंटी व्यापार और निवेश कार्य समूह के प्रतिनिधियों की मेजबानी की और बीबीडी जो है वो किस बीडीबी ये किस शहर में स्थित है, यानी भारत डायमंड बोर्स जो है वो किस शहर में स्थित है? तो मुंबई में है ये। 29 मार्च को संग्रहालय के कितने साल पूरे होने का जश्न मनाने के लिए National Gallery of Modern Art Delhi पहली बार स्प्रिंग फेस्टा 2023 आयोजित कर रहा है। तो इसके हो गए हैं टोटल उनहत्तर साल, इसलिए।
मार्च 2023 को भारत सरकार ने पैन आधार को लिंक करने की अंतिम तिथि कब तक कर दी है? 30 जून 2023 तक। फिर आगे बढ़ते हैं, कचरे को कम करने और उसके प्रबंधन के लिए टिकाऊ और पर्यावरणीय रूप से मजबूत प्रथाओं को प्राप्त करना थीम के साथ अंतर्राष्ट्रीय शून्य अपशिष्ट दिवस, international day of zero waste किस दिन मनाया गया? 30 मार्च को मनाया गया international day of zero waste. और इस बार की थीम थी achieving sustainable and environmentally sound practices of minimising and managing waste. फिर आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, किस राज्य के किशन गंगोली ने दृष्टिबाधितों की राष्ट्रीय शतरंज चैंपियनशिप 2023 को जीत लिया है? तो कर्नाटक। फिर आगे बढ़ते हैं, हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री अल्पसंख्यक भाषा दक्षता एवं संप्रेषण कौशल विकास योजना लॉन्च किया है? राजस्थान। किस देश की National League for Democracy Party को भंग कर दिया गया है? National League for Democracy Party जिसको हाल ही में भंग किया गया है, ये है म्यांमार की एक पार्टी। फिर है, पहले महिला आईपीएल 2023 को मुंबई इंडियंस ने किस टीम को हरा करके जीता है? तो दिल्ली कैपिटल। ठीक है, पहली महिला आईपीएल 2023। फिर है, पहले महिला आईपीएल में कितने टीमों ने भाग लिया? तो टोटल पाँच टीमें हैं। फिर है, पहले महिला आईपीएल 2023 में कितने टीमों ने भाग लिया? तो टोटल पाँच टीमें हैं, जिसमें मुंबई इंडियंस विजेता रही है और सामने टीम रही है गुजरात की। पहले आईपीएल 2023 में किस खिलाड़ी ने emerging player of the season का अवार्ड जीता है? तो ये है यास्तिका भाटिया। पहले आईपीएल 2023 में किस खिलाड़ी ने पर्पल कैप, पर्पल कैप जो सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले खिलाड़ी को दी जाती है, ये दिया गया है हैली मैथ्यूज़ को। पहले महिला आईपीएल 2023 में किस खिलाड़ी ने ऑरेंज कैप, ऑरेंज कैप दी जाती है सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले खिलाड़ी को, ये दी गई है मेग लेनिन को। पहले महिला आईपीएल में किस खिलाड़ी ने most valuable player of the season का अवार्ड जीता है? हैली मैथ्यूज। पहले महिला आईपीएल 2023 में किस खिलाड़ी ने powerful striker of the match का अवार्ड जीता है? राधा यादव ने। अर्जेंटीना के फुटबॉल खिलाड़ी लियोनेल मेसी ने अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल मुकाबले में 100 या अधिक गोल दागने वाले तीसरे खिलाड़ी बन गए हैं। ठीक है, ये तीसरे खिलाड़ी बने हैं, देखिए आंसर ही दे दिया है। ठीक है, लियोनेल मेसी तीसरे खिलाड़ी बन गए हैं अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल मुकाबलों में 100 या अधिक गोल दागने वाले। फिर है, मार्च 2023 को लखनऊ से पशुधन स्वास्थ्य एवं रोग नियंत्रक योजना के अंतर्गत 201 करोड़ रुपए की लागत से 520 मोबाइल वेटरनिटी यूनिट को किसने लॉन्च किया? योगी आदित्यनाथ ने। और आज का आखिरी सवाल है, हाल ही में एनटीसीए ने उत्तर प्रदेश के किस टाइगर रिजर्व को बाघों के संरक्षण रखरखाव के साथ बेहतर ढंग से प्रबंधन के लिए कंजर्वेशन एश्योर्ड टाइगर स्टैंडर्ड का दर्जा प्रदान किया है? ये दिया गया है पीलीभीत टाइगर रिजर्व को। ठीक है, पीलीभीत टाइगर रिजर्व को मिला है कंजर्वेशन एश्योर्ड टाइगर स्टैंडर्ड का दर्जा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.